दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल के अगले मैच की, जो कि ये मैच खेला जाएगा KKR वर्सेस पंजाब किंग्स के बीच। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Dream11 team के लिए कौन कौन सा खिलाड़ी इंपोर्टेंट पिक होगा, कौन सा खिलाड़ी को अपनी टीम में लेकर के चलना, कौन सा खिलाड़ी को अपनी टीम से ड्रॉप करना, एक एक करके मैं सारी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूं। तो भाई देखो, आप भी सोच रहे हो मेगा ग्रैंड लीग में ना भाई 1 करोड़ रुपया जीतना, तो आज की इस वीडियो को आप लोग पूरा देख करके जाना, क्योंकि जो भाई वीडियो को पूरा देख लेगा ना भाई, मैं आपको बोलने वाला हूं कि वीडियो को पूरा देखने के बाद जो आप टीम बनाओगे, जो आप टीम क्रिएट करोगे, उस टीम से आप लोग बड़े आसानी तरीका से मेगा ग्रैंड लीग में 1 करोड़ रुपया को विन कर सकते हो। नहीं तो मेगा ग्रैंड लीग में आप बड़े आसानी तरीका से टॉप 10 रैंक ला सकते हो। तो भाई सभी लोग इसलिए आप लोग वीडियो को देख रहे हो ना भाई, मुझे भी मेगा ग्रैंड लीग में 1 करोड़ जीतना, या ये सोच रहे हो कि मुझे भी मेगा ग्रैंड लीग में टॉप 10 रैंक लाना, तो वीडियो को क्या कर लेंगे, पूरा देख लेंगे, क्योंकि इस वीडियो में एक एक प्लेयर्स के बारे में आपको बताऊंगा कि कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम में लेकर के चलेंगे, कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम से ड्रॉप करेंगे, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। देखो आईपीएल का ये मैच नंबर जो हो जाएगा 42वां हो जाएगा, जो कि 26 अप्रैल को शाम 7:30 में ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में ये मुकाबला खेला जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा पिच रिपोर्ट, उसके बाद players stats, trump card players और मेगा ग्रैंड लीग के टीम में कैप्टन किससे बना करके चलना, वाइस कैप्टन किससे बना करके चलना, एक एक करके मैं आपको पूरी बारीकी से बताने वाला हूं। और साथ में जो भाई वीडियो को लाइक नहीं किया तो दबा के एक जल्दी से लाइक कर दो, क्योंकि भाई आपका प्यार मिलते रहता है ना, तो मुझे काफी अच्छा खासा लगता है। तो फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक कर दो। और साथ में Telegram channel को नहीं ज्वाइन किया तो Telegram channel को भी जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस होने के बाद जो मेरा फाइनल टीम बनता है, यानी बने बनाया हुआ जो आपको टीम देखने को मिलेगा वह Telegram channel पर ही देखने को मिलेगा। Telegram channel आप सिंपल तरीका से ज्वाइन कर सकते हो। देखो ज्वाइन करने का मैं आपको तरीका बता देता हूं। इसका लिंक आपको दो जगह पे मिल जाएगा। एक ये जो वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी टॉप पर पिन कर दिया हूं, जहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाओगे तो Telegram channel का लिंक मिल जाएगा। सिंपली आप उस लिंक पर क्लिक करोगे, डायरेक्टली आप लोग मेरे Telegram channel पर आ जाओगे। साथ में नीचे में आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, तो ज्वाइन के बटन पर क्लिक करके Telegram channel को ज्वाइन कर देना। टॉस होने के बाद बने बनाया हुआ टीम बिल्कुल फ्री में Telegram channel पर ही देखने को मिलेगा। साथ में चैनल पर आप लोग पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ओपन कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड करूंगा जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक के जाएगा। देखो पिच रिपोर्ट में अभी आपको पूरी बारीकी से बताने वाला हूं। यदि बैनों पर बात कर ले तो टोटल जो T20 का मैच खेला गया 89 मैच खेला गया, जिसमें बैटिंग फर्स्ट डाउन करने वाले टीम ने 37 मुकाबला को विन किया और बैटिंग सेकेंड डाउन करने वाले टीम ने 52 मुकाबला को विन किया। तो भाई ये पिच आप लोग को समझ लेना कि चेसिंग पिच होने वाला, जो भी टीम टॉस जीतेगा सबसे पहले इस वेन्यू पर फैसला करेगा कि भाई बॉलिंग किया जाए। यदि देखते हैं स्कोरिंग पैटर्न्स तो 150 रन का स्कोरिंग 27 बार हुआ है, 150 और 169 के बीच में 19 बार स्कोरिंग है, 170 और 189 के बीच में 27 बार स्कोरिंग हुआ है, 190 के ऊपर आ जाते तो 15 बार स्कोरिंग हुआ है। अब देखो एवरेज स्कोर जो आने वाला है 165 का एवरेज स्कोर है। हाईएस्ट स्कोर की बात कर ले तो 235 का हाईएस्ट स्कोर है, लोएस्ट स्कोर 49 का बना है। यदि पिछले 10 मैच में बात कर ले तो इस वेन्यू पर पिछले 10 मैच में पेसर्स बॉलर्स को जो विकेट मिला 64 विकेट जो निकाल करके गया, पेसर्स बॉलर्स विकेट निकाल करके गया। पिछले 10 मैच के बारे में आपको बता रहा हूं इस पिच के बारे में। यदि स्पिनर्स बॉलर्स की बात कर ले तो 54 जो विकेट मिला हुआ है स्पिनर्स बॉलर्स विकेट निकाल करके गया। अब देखो यहाँ पर से पेसर्स बॉलर्स और साथ में स्पिनर्स बॉलर्स इक्वल तरीका से विकेट निकाला। देखा जाए तो थोड़ा बहुत एडवांटेज रहा था कि 54% जो विकेट मिला हुआ पेसर्स बॉलर्स को और स्पिनर्स बॉलर्स को 46% विकेट निकाल करके जा रहा। अब देखो मैं आगे आपको बताऊंगा कि कौन सा पेसर्स बॉलर्स को अपनी टीम में लेकर के चलना और साथ में कौन सा स्पिनर्स बॉलर्स को अपनी टीम में लेकर के चलना, क्योंकि पिच के अकॉर्डिंग आ जाओ तो बैटिंग पिच बोल सकते हैं या पिच होने वाला वो बैलेंस्ड भी रहने वाला, क्योंकि पेसर्स और साथ में स्पिनर्स बॉलर्स दोनों बड़े आसानी तरीके से विकेट निकाल करके जा रहा है। अब देखो आगे बढ़ते हैं। अब जो रिसेंट मैच खेला गया इस वेन्यू पर, इससे आप लोग को क्लियरली पता लग जाएगा कि कितना पेसर्स बॉलर्स विकेट निकाल करके जा रहा है। फर्स्ट और सेकंड इनिंग दोनों मिलाकर के बताऊंगा कितना स्पिनर्स बॉलर्स विकेट निकाल करके जा रहा है, साथ में आपको क्या स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। अब देखो रिसेंट जो सेम इसी वेन्यू पर मैच खेला गया जिसमें एलएसजी टीम ने 20 ओवर में 7 विकेट पर 161 रन का स्कोरिंग किया। वही kkr टीम की बात कर ले तो चेस करते हुए 2 विकेट पर। अब kkr टीम चेस करते हुए इस वेन्यू पर ज्यादा नहीं, 16 ओवर से भी पहले ही इस वेन्यू पर चेस करते हुए मुकाबला को विन किया। अब देखो फर्स्ट और सेकंड इनिंग दोनों मिलाकर के पेसर्स बॉलर्स को 7 विकेट मिला, स्पिनर्स बॉलर्स यहाँ पर 2 विकेट निकाला। फिर ये मैच में देखते तो kkr टीम का स्कोरिंग 20 ओवर में 7 विकेट पर 208 रन है। सनराइजर्स हैदराबाद टीम 20 ओवर में 7 विकेट पर 204 रन का स्कोरिंग किया। फर्स्ट और सेकंड इनिंग दोनों मिलाकर के पेसर्स बॉलर्स को 9 विकेट। यहाँ पर भी देख रहे तो पेसर्स बॉलर्स काफी ज्यादा विकेट निकालते हुए दिख रहा है। इस मैच में भी 7 विकेट पेसर्स बॉलर्स को मिला, यहाँ भी 9 विकेट जो मिला हुआ पेसर्स बॉलर्स को मिला, स्पिनर्स बॉलर्स को ओनली 4 विकेट मिला। फिर इस मैच में एलएसजी टीम 20 ओवर में 8 विकेट पर 176 रन का स्कोरिंग, kkr टीम 20 ओवर में 7 विकेट पर 175 रन बनाए। फर्स्ट और सेकंड इनिंग में पेसर्स बॉलर्स को 7 विकेट, स्पिनर्स बॉलर्स को भी 7 विकेट मिला। ये मैच में देखते तो kkr टीम का scoring 222 run, RCB team chase करते हुए 221 रन बनाए। इसमें पेसर्स बॉलर्स को फर्स्ट और सेकंड इनिंग दोनों मिलाकर के पेसर्स बॉलर्स को जो कुल विकेट मिला हुआ 12 विकेट मिला। अब देखो पिच के बारे में अभी आपको बता रहा हूं, यदि इस वेन्यू पर जो देखोगे ना, ये रिसेंट मैच से आप लोग को पता लग जाएगा भाई काफी ज्यादा जो विकेट निकालते हुए दिख रहा हुआ पेसर्स बॉलर्स विकेट निकालते हुए दिख रहा है। अब वैसे ही स्पिनर्स बॉलर्स को अभी कुछ मैचों से इस वेन्यू पर विकेट मिला।
जो कि क्वालिटी का स्पिनर्स बॉलर्स होगा उसी बॉलर्स को इस वेन्यू पर आप लोग देख सकते हो विकेट निकालते हुए, जो कि मैं आगे आपको बताऊंगा कि क्वालिटी का कौन सा स्पिनर्स बॉलर्स हो सकता है, कौन सा क्वालिटी के स्पिनर्स बॉलर्स को अपनी टीम में लेकर के चलना। आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर से देखेंगे सबसे पहले दोनों टीम के बीच हेड टू हेड में रिकॉर्ड देख लेते हैं। तो दोनों टीम के बीच 32 मैच खेला गया, जिसमें 21 मैच kkr team ने विन किया। तो वही 11 मैच की बात कर ले तो 11 मैच जो विन किया वो पंजाब किंग्स टीम ने 11 मैच को विन किया। अब देखो सबसे पहले जानेंगे कि पंजाब किंग्स और साथ में kkr की तरफ से यानी कोलकाता की तरफ से क्या प्लेइंग 11 टीम रहने वाला। यदि kkr की तरफ से प्लेइंग 11 टीम की बात कर ले तो kkr की तरफ से फिल सेल्ट और साथ में यहाँ पर से फिलिप सेल्ट और साथ में सुनील नारायण, ये दोनों खिलाड़ी आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। फिर यहाँ पर से Raghuvanshi, Shreyas Iyer, Venkatesh Iyer, Rinku Singh, Andre Russell, Ramandeep Singh, Harshit Rana, Varun Chakravarthy, Mitchell Starc, उसके बाद सूर्यांश शर्मा, जो कि kkr की तरफ से ये प्लेइंग 11 टीम रहने वाला है। अब देखो kkr की तरफ से कौन सा बॉलर स्टार्टिंग के ओवर में और कौन सा बॉलर डेथ के ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेगा। यदि स्टार्टिंग की ओवर में बात कर ले तो स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करते हुए दिख जाएगा हर्षित राणा, मिचेल स्टार्क, वरुण चक्रवर्ती, सुनील नारायण। मतलब यहाँ पर से देखते तो चार बॉलर्स आपको स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेगा। अब देखो यहाँ पर से 3 से 4 बॉलर्स के चांसेस रहेगा कि आपको डेथ के ओवर में भी बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। डेथ के ओवर में बात करोगे तो देखो यहाँ पर से वरुण चक्रवर्ती यदि काफी अच्छा खासा ठीक ठाक इस वैन पर यदि बॉलिंग कर लेते हैं तो हो सकता है डेथ के ओवर में 15वां या 16वां ओवर आपको वरुण चक्रवर्ती बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। अब देखो काफी ज्यादा चांसेस यही रहेगा कि वरुण चक्रवर्ती से जो बॉलिंग कराया जाएगा वो स्टार्टिंग के ओवर में ही बॉलिंग कराया जाएगा। स्टार्टिंग के ओवर में काफी अच्छा खासा विकेट निकाल लेते तो एक आध ओवर डेथ के ओवर में भी बॉलिंग का मौका मिलेगा, नहीं तो डेथ के ओवर में आपको बॉलिंग करते हुए नहीं दिखेंगे वरुण चक्रवर्ती। और साथ में वरुण चक्रवर्ती के बारे में आपको बताऊंगा कि ये जो है ना भाई क्वालिटी का स्पिनर्स बॉलर है, तो क्या इस प्रकार के बैनर पर कितना विकेट निकाल सकते हैं या फिर यहाँ पर से इनको विकेट भी नहीं मिलने वाला। तो आगे मैं आपको एक एक चीज पूरी बारीकी से बताने वाला हूं। अब देखो पंजाब किंग्स की तरफ से प्लेइंग 11 टीम की बात कर ले तो पंजाब किंग्स की तरफ से सैम करन, फिर यहाँ पर से पी सिंह, ये दोनों खिलाड़ी आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। रैली रेल्सो, जितेश शर्मा, लियम लिविंगस्टन। फिर यहाँ पर से अगला प्लेयर्स की बात कर ले तो शशांक सिंह, हरप्रीत सिंह, फिर यहाँ पर से आशुतोष शर्मा। अगला प्लेयर्स जो आ जाते हैं हरप्रीत बरार, कैंगिसो रवाडा, हर्षल पटेल, अर्शदीप सिंह, जो कि पंजाब किंग्स की तरफ से ये प्लेइंग 11 टीम रहने वाला है। अब पंजाब किंग्स की तरफ से देखते हैं स्टार्टिंग के ओवर में, तो स्टार्टिंग के ओवर में कैंगिसो रवाडा, अर्शदीप सिंह, हर्षल पटेल, ये तीन बॉलर्स आपको स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। डेथ के ओवर में हरप्रीत बरार, देखो हरप्रीत बरार के चांसेस हो सकता है कि हरप्रीत बरार आपको स्टार्टिंग के ओवर में भी बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। वैसे चांसेस रहता है कि डेथ के ओवर में 1 से 2 ओवर बॉलिंग का मौका मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। कैंगिसो रवाडा, हर्षल पटेल और साथ में यहाँ पर से अर्शदीप सिंह। अब देखा जाए पंजाब किंग्स की तरफ से तो प्रॉपर रूप से आप ये बोल सकते हो जो बॉलर्स स्टार्टिंग के ओवर में जैसे कैंगिसो रवाडा, अर्शदीप सिंह, हर्षल पटेल, यही तीन बॉलर्स आपको डेथ के ओवर में भी बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। डेथ के ओवर में बॉलिंग का मौका एक किसको मिला, हरप्रीत बरार को मिला।
अब एक एक प्लेयर्स के बारे में जानते हैं कि कोलकाता की तरफ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपोर्टेंट होगा, कौन सा प्लेयर्स को अपने टीम में लेकर के चलेंगे और कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम से ड्रॉप करेंगे। तो मैं सबसे पहले बात करने वाला हूं यहाँ पर से फिलिप सेल्ट के बारे में। राइट हैंड बैटिंग स्टाइल है, रिसेंट फॉर्म में बात कर ले तो 48 10 89 0 यहाँ पर से 18 रन का स्कोरिंग है। अब देखो मैं अभी जो आपको बता रहा हूँ ना, ये 5 मैच का रिकॉर्ड बता रहा हूँ। अब हेड टू हेड में आ जाते हैं तो हेड टू हेड में 2 मैच में 47 रन बनाए। बैन पर आ जाओ तो 4 मैच में 201 रन बनाए। बैन पर 67 का एवरेज रहता है भाई साहब। बैन पर देखा जाए तो काफी अच्छा खासा एवरेज रन बनाते हुए देख रहे हैं। आईपीएल फॉर्मेट में देखोगे तो 37 का एवरेज है। तो क्लियरली ये समझ लेना कि इस मैच में भी जो आपको रन बनाते हुए दिख जाएंगे, कम से कम 50 प्लस रन का स्कोरिंग करते हुए दिख जाएंगे, तो टीम में पिक कर लेना। और देखो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के अकॉर्डिंग जाते हो तो मैं आपको बता देता हूं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन कब बनाना है। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन फिलिप सेल्ट के अकॉर्डिंग जाना चाहते हो, यदि सबसे पहले KKR team first down batting करता तो आप अपनी टीम के लिए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन बना करके जा सकते हो। फिर मैं बात करूंगा सुनील नारायण के बारे में। अब देखो सुनील नारायण के बहुत सारा लोग अपनी टीम के लिए कैप्टन या वाइस कैप्टन बना करके चला, तो क्या इस मैच के लिए कितना इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं मैं अभी आपको बता रहा हूं। अब देखो सुनील नारायण का रिसेंट फॉर्म देखोगे तो 10 रन 2 विकेट निकाले, फिर यहाँ पर से 109 run 2 wicket, 6 run 1 wicket, 27 run 1 wicket, 85 run 1 wicket. यदि रिसेंट फॉर्म की बात करें तो इनका रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा खासा चला। बैन पर देख लो तो हेड टू हेड में सबसे पहले आ जाते हैं तो 5 मैच में 5 विकेट निकाले। अब देखो बैन पर देखोगे तो विकेट निकालते हुए स्ट्रगल कर रहे हैं, क्योंकि एक मैच में बोल सकते हो इनको जो विकेट मिला एक विकेट मिला। अब मैं आपको बता देता हूं विकेट तो उतना आपको निकालते हुए नहीं दिखेंगे, एक विकेट तो कंफर्म रहेगा कि कहीं इनको मिल जाए, मिलेगी तो चांसेस रहेगा क्योंकि रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा खासा चल रहा। तो वैसे आप अपनी टीम में जाना चाहते हो तो टीम में लेकर के जा सकते हो। यदि KKR team first down batting करता तो और आपके लिए एडवांटेज रहेगा। देखो चेस करते हुए आप अपनी टीम में सुनील नारायण को चेस करता है यदि kkr टीम, तो आप अपनी टीम से सुनील नारायण को ड्रॉप करके भी जा सकते हो। फिर मैं बात करूंगा यहाँ पर से रघुवंशी के बारे में। इनका batting style right hand batting style है। रिसेंट फॉर्म में 3 30 7 24 54 रन का स्कोरिंग, हेड टू हेड में कुछ भी नहीं। बैन पर आ जाओ तो बैन पर 3 मैच में 40 रन और 13 का एवरेज है। आईपीएल में 5 मैच में 118 रन 23 का एवरेज है। फिर मैं बात कर लेता हूं श्रेयस अय्यर के बारे में। इनके अकॉर्डिंग आ जाए राइट हैंड बैटिंग स्टाइल है। रिसेंट फॉर्म में 50 11 38 34 18 39 रन का स्कोरिंग है। हेड टू हेड में एक मैच में 26 रन 26 का एवरेज। बैनों पर आ जाते तो 12 मैच में 243 रन 31 का एवरेज है। बैनों पर देखते तो काफी अच्छा खासा एवरेज है। आईपीएल फॉर्मेट में भी 32 का एवरेज से रन बनाते हुए दिख रहे हैं। अब देखो ये जो बल्लेबाज है ना भाई, इनको तो फिक्स रहेगा बैटिंग करते हुए आपको क्लियरली कि दिख जाएंगे। और मैं आपको बता दूं तो इस मैच में भी 50 प्लस रन का स्कोरिंग करते हुए दिख जाएंगे। जीएल कॉम्बिनेशन के लिए ऐसे बल्लेबाज है जो आपको यहाँ पर से कोई दिक्कत नहीं, यदि KKR team first down batting करे या सेकेंड डाउन बैटिंग कर दे आप अपने टीम के लिए चाहते हो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का भी सिलेक्शन करना तो श्रेयस अय्यर को कैप्टन या वाइस कैप्टन भी बना करके जा सकते हो। फिर मैं बात करने वाला हूं यहाँ पर से वेंकटेश अय्यर के बारे में। Left hand batting style, right hand medium bowling करते हैं। रिसेंट फॉर्म में 16 8 3, फिर यहाँ पर से 5 रन का स्कोरिंग है। हेड टू हेड में 4 मैच में 115 रन 28 का एवरेज। बैन पर 10 मैच में देखते हैं तो 10 मैच की बात करोगे तो देखो 10 मैच में ज्यादा नहीं, 100 यहाँ पर से देखते हैं तो 67 रन ही बनाए। अब एवरेज रहा था 16 का एवरेज है। अब देखो बैनू और साथ में हेड टू हेड और आईपीएल इस सीजन में देखा जाए तो इस सीजन में भी स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं। बट देखो आप ग्रैंड लीग का अधिक से अधिक टीम बनाते हो तो एक आध टीम में पिक करके जा सकते हो, क्योंकि कभी कभी ये होता है कि kkr का टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज अपना जल्दी विकेट फेंक करके जाता, उस परिस्थिति में आप उसे वेंकटेश अय्यर को बैटिंग का मौका मिलता और ओवरऑल बात करोगे ऐसा परिस्थिति होता तो 40-50 रन का स्कोरिंग करते हुए देखे जाते। Rinku Singh left hand batting style है, रिसेंट फॉर्म में 24 20 9 26 5 23, हेड टू हेड में 2 मैच में 25 रन 25 का एवरेज है। बैन ऊपर 14 मैच में 377 रन 47 का एवरेज है। अब भाई रिंकू सिंह का बैन ऊपर देखते तो काफी अच्छा खासा एवरेज है, रन बनाते हुए दिख रहे हैं। इस मैच के लिए इंपोर्टेंट पिक रहेंगे, टीम में लेकर के चलना। अब देखो पंजाब किंग्स की तरफ से बात करोगे तो इस मैच में कंफर्म ही रहेगा कि पंजाब किंग्स की तरफ से जो भी बॉलर्स होगा काफी कॉन्फिडेंस लेवल के साथ आपको kkr की तरफ से बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अब देखो kkr के टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज आउट होने की संभावना काफी ज्यादा रहेगा। बैटिंग का मौका थोड़ा इनको ऊपर मिला, यानी आंद्रे रसल से ऊपर बैटिंग का मौका मिला, तो इसलिए बोले टीम में ट्राई करके जा सकते हो। Andre Russell right hand batting style, right hand medium bowling करते हैं। रिसेंट फॉर्म में 27 run 3 wicket 13 run 0 wicket 1 wicket 10 run, फिर यहाँ पर से 0 विकेट। हेड टू हेड में 4 मैच में 157 रन 78 का एवरेज है। यदि हेड टू हेड में पंजाब किंग्स के सामने बात कर ले तो ये समझ लो कि पंजाब किंग्स के सामने एक मैच खेलते थे, एक मैच में 78 रन यानी 78 रन का स्कोरिंग करके जाते। तो मेगा ग्रैंड लीग के लिए मोस्ट पिक रहेगा, हर हमेशा टीम में लेकर के चलना है, क्योंकि ये जो बॉलिंग करते हुए दिखेंगे खास करके डेथ का स्पेशल ओवर बॉलिंग डालते हैं, तो भाई डेथ के ओवर में इनके ओवर में खास करके बात करोगे यदि कोई बल्लेबाज पंजाब किंग्स की तरफ से काफी ज्यादा पावर हिटिंग करता तो समझ लेना तो आपको 2 विकेट बड़े आसानी तरीके से निकालते हुए देखिए जाएंगे। रन की बात करें तो हेड टू हेड में 78 के एवरेज से रन बनाते हुए दिख रहे हैं, तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी सेफ ऑप्शन हो सकता है। Ramandeep Singh right hand batting style, right hand medium bowling, recent form में 24 1 13 2, हेड टू हेड में कुछ भी नहीं। बैनों पर 5 मैच में 51 रन 30 का एवरेज है। आईपीएल में 30 मैच में 120 रन और साथ में एवरेज की बात कर ले तो कुछ खास एवरेज नहीं है। फिर मैं यहाँ पर से बात करूंगा हर्षित राणा के बारे में। Right arm fast medium bowling करते हैं। रिसेंट फॉर्म में 1 विकेट 2 विकेट 2 विकेट। अब देखो यहाँ पर से विकेट ले गए, फिर यहाँ पर 2 विकेट और 3 विकेट निकाले। हेड टू हेड में भी एक्सपीरियंस से एक मैच खेल के 2 विकेट निकाले। बैन पर काफी अच्छा खासा बॉलिंग कर लेते हैं, 8 मैच में 11 विकेट। आईपीएल में देखते हैं तो 13 मैच में 15 विकेट, तो टीम में पिक करके चलना है। मैक्सिमम आपको विकेट जो निकालते हुए देखे जाएंगे।
2 विकेट मैक्सिमम आपको इस मैच में भी निकालते हुए दिख जाएंगे। फिर मैं बात करूंगा वरुण चक्रवर्ती के बारे में। अब देखो ये जो भाई बॉलर्स है ना, ये क्वालिटी का स्पिनर्स बॉलर्स है और इस प्रकार ईडन गार्डन कोलकाता में इनका हर हमेशा रिकॉर्ड रहता कि प्रत्येक मैच में 2 विकेट बड़े आसानी तरीके से इनको मिल जाता ही है। क्योंकि मैं आपको सबसे पहले बैनू दिखाता हूँ। बैनू पर देखोगे तो 9 मैच में इनको 12 विकेट है। हेड टू हेड में भी 7 मैच में 8 विकेट निकाले। रिसेंट फॉर्म में आ जाओ तो 1 wicket, 2 wicket, 1 wicket, 1 wicket, 3 wicket और साथ में यहाँ पर से 0 विकेट निकालते हुए दिख रहे। टीम में पिक करना चाहते हो तो लेकर के जा सकते हो। फिर बात करें यहाँ पर से मिचेल स्टार्क के बारे में। आप देखो मिचेल स्टार्क के अकॉर्डिंग आ जाए रिसेंट फॉर्म में 1 wicket, 0 wicket, 3 wicket, 0 wicket, 2 wicket, head to head में कुछ भी नहीं। बैन पर 5 मैच में 5 विकेट है। आईपीएल में बात कर ले तो 33 मैच में 40 विकेट निकाले। अब देखो एक इंपैक्ट प्लेयर्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इंपैक्ट प्लेयर में देखो काफी ज्यादा चांसेस रहता है, कभी कभी बॉलिंग का जो मौका मिल जाता, सूर्या शर्मा का बॉलिंग का मौका मिल जाता और इस प्रकार के बैन पर हो सकता तो इनसे बॉलिंग कराया जा सकता है। अब यहाँ पर से देखते हैं पंजाब किंग्स की तरफ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपोर्टेंट पिक होगा, पंजाब किंग्स की तरफ से कौन कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम में लेकर के चलना। तो मैं यहाँ पर से सबसे पहले बात करूंगा सेम करन के बारे में। Left hand batting style, left arm medium bowling करते हैं। आईपीएल में देख लो रिसेंट फॉर्म की बात करोगे तो 20 run, 1 wicket, 6 run, 2 wicket, 6 run, 2 wicket निकाले। इधर भी 29 run, 2 wicket. Head to head में आ जाओ तो 6 मैच में 119 रन, 39 का एवरेज है। बैन पर एक मैच खेले और स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं। अब देखो बैन पर ज्यादा मैच नहीं खेले, लेकिन इस मैच में चांसेस रहेगा कि सेम रन के बल्ले से यदि Punjab Kings first down batting करे तो ये और एडवांटेज रहेगा। देखो फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन बैटिंग करे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन थोड़ा बहुत फर्क कब पड़ता है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। तो देखो हर हमेशा ये बंदा मैं आपको बता देता हूँ फर्स्ट डाउन बैटिंग करता है पंजाब किंग्स की तरफ से तो रन बनाता है। अब चेस करते हुए उतना कुछ खास पीस पर टाइम नहीं दे पाते, जिसके कारण जल्दी अपना ये विकेट फेंक के जाते हैं। लेकिन Punjab Kings first down batting करे तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी मोस्ट पिक रहेगा, क्योंकि इस मैच में मैं आपको बता दूं तो 60+ रन का स्कोरिंग इनके बल्ले से देखने को मिलेगा। फिर मैं बात करूंगा यहाँ पर से पी सिंह के बारे में। Right hand batting style है, रिसेंट फॉर्म में 35 run, 0 run, 10, 4, 35। Head to head में 3 मैच में 39 रन, ओनली 13 कवरेज है। हेड टू हेड में स्ट्रगल करते हुए दिख रहे हैं। साथ में बैनू पर भी देखोगे तो बैनू पर भी 4 मैच में 88 रन और साथ में 22 कवरेज है। बैनू पर भी स्ट्रगल कर रहे हैं। आईपीएल में 28 मैच में 576 रन और 20 के एवरेज से रन बनाते हुए दिख रहे हैं। अगले प्लेयर्स के बारे में जान लें तो अगले प्लेयर्स यहाँ पर से रैली रैल्सो। देखो मेगा ग्रैंड लीग के लिए मोस्ट पिक हो जाएंगे ये खिलाड़ी को भी आप अपनी टीम में लेकर के जा सकते हो, क्योंकि आप लोग को पता हो और जिनको नहीं पता है भाई मैं आपको बता दूं ये एक ऐसे बल्लेबाज है, इंटरनेशनल बल्लेबाज है। अब समझ लो कि भाई इनको जो है ना यदि पिच पर ये 20 बॉल रह करके खेल जाते हैं तो आने वाले 10 बॉल में भाई देखोगे ना तो ये 40-45 रन का स्कोरिंग आने वाले अगले 10 बॉल में करके जाते हैं। एडवांटेज रहेगा मेगा ग्रैंड लीग में, सोच लो सबसे अच्छे रैंक पर जाना तो भाई ऐसे एक दो खिलाड़ी को लेकर के आओ अपनी टीम में, 2 से 3 खिलाड़ी को, और मेगा ग्रैंड लीग आप जीत करके जाओ। क्योंकि मैं आपको प्रत्येक मैच प्रेडिक्शन की वीडियो में बताता हूं कि भाई मेगा ग्रैंड लीग को विन करना चाहते हो तो 2 से 3 यूनिक खिलाड़ी आपके टीम में हर हमेशा होना काफी ज्यादा अनिवार्य ही रहता है, जो कि मैं अभी आपको ये खिलाड़ी के बारे में बता रहा हूँ। देखो ये खिलाड़ी को बहुत कम लोग अपनी टीम में लेकर के जाएगा। सिलेक्शन परसेंटेज की बात करोगे तो 20%, 25%, इससे भी कम लोग अपनी टीम में ट्राई कर रहा। तो भाई समझ सकते हो मेगा ग्रैंड लीग में कितना इंपॉर्टेंट होगा। Jitesh Sharma right hand batting style है, रिसेंट फॉर्म में 13, 19, 29, 19, 16, 6 रन का स्कोरिंग। हेड टू हेड में 2 मैच में 42 रन 21 का एवरेज है। बैन पर 4 मैच में 90 रन 45 का एवरेज है। आईपीएल में देखते तो 32 मैच में 671 रन और साथ में यहाँ पर से 23 के एवरेज से रन बनाते हुए दिख रहे हैं। Liam Livingstone right hand batting style है, एलबी लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं। रिसेंट फॉर्म में 6 run 2 wicket 1 run 0 wicket 21 run 1 wicket. Head to head में 3 मैच में 40 रन और 13 का एवरेज है। बैन पर देख लो तो एक मैच में 15 रन 15 का एवरेज है। आईपीएल में 38 मैच में 939 रन, साथ में यहाँ पर से 29 का एवरेज रहता। Shashank Singh right hand batting style, right arm off break bowling करते हैं। रिसेंट फॉर्म में 8 रन 41 9 46 61। अब देखो यहाँ पर से बात करूँगा शशांक सिंह का ना, भाई ये जो बल्लेबाज है ना भाई नेक्स्ट लेवल के बोल सकते हो, नेक्स्ट लेवल की ये बैटिंग करते हैं। देखो इनका बैटिंग में जो भाई पावर होता है ना, पावर जो ये जनरेट करते हैं भाई गजब का पावर जनरेट करते हैं। जैसे आप बोल सकते हो कि ये जो बल्लेबाज ऐसा गांव में नहीं क्रिकेट होता है, सेम उसी प्रकार से ये रन बनाते हैं। तो भाई समझ लेना यदि इनका बल्ला बोलता तो 40-50 रन का स्कोरिंग बड़ी आसानी तरीके से करते हुए दिख जाएंगे। काफी अच्छा खासा पावर जनरेट करते हैं। मेगा ग्रैंड लीग की टीम में हर हमेशा लेकर के चलना है। फिर बात करेंगे यहाँ पर से हरप्रीत सिंह के बारे में। अब इनके अकॉर्डिंग आया जाए तो लेफ्ट हैंड बैटिंग स्टाइल है, रिसेंट फॉर्म में 14 13 0 7, फिर यहाँ पर से 61 रन का स्कोरिंग। हेड टू हेड में एक मैच में 6 रन 6 का एवरेज है। बैन पर एक मैच 27 रन 27 का एवरेज। आईपीएल में 8 मैच में 127 रन 20 का एवरेज है। फिर मैं बात करूं यहाँ पर से आशुतोष शर्मा के बारे में, भाई ये भी बल्लेबाज गजब का बल्लेबाज है। भाई ये जो बल्लेबाज है ना आशुतोष शर्मा, ये भी काफी अच्छा खासा बैटिंग कर लेते हैं। इस खिलाड़ी के ऊपर भी आप अपनी टीम में लेकर के चलना। 61 31 33 31, फिर यहाँ पर से 4 2 43 104। रिसेंट फॉर्म कुछ इस प्रकार से चल रहा है। हेड वेड में कुछ भी नहीं, बैन ऊपर अभी तक के एक भी मैच नहीं खेले। आईपीएल में 5 मैच खेले, 159 रन बनाए और साथ में एवरेज 39 का एवरेज रहता। अगले प्लेयर्स के बारे में जान ले तो यहाँ पर से बात करेंगे हरप्रीत बराड़ के बारे में। इनके अकॉर्डिंग आज है। अब देखोगे तो पिछले 4 मैच से विकेट ले चल रहे हैं। हेड टू हेड में 3 मैच में ओनली 1 विकेट, हेड टू हेड में भी स्ट्रगल कर रहे हैं। बैन पर 4 मैच में 2 विकेट, आईपीएल में 34 मैच में 22 विकेट निकाले। Kagiso Rabada right arm fast bowling करते हैं। रिसेंट फॉर्म में 0 wicket 1 wicket 2 wicket 2 wicket. Head to head में 9 मैच में 12 विकेट निकाले। बैन पर देख लो तो 2 मैच में 4 विकेट निकाले। क्वालिटी का पेसर्स बॉलर से और स्टार्टिंग के ओवर में और साथ में डेथ के ओवर में दोनों में ये बॉलिंग करेंगे तो 2 विकेट तो निकालते हुए देखे जाएंगे। तो कंगीसो रबाडा को टीम में पिक करके चलना। फिर मैं बात करूंगा यहाँ पर से हर्षल पटेल के बारे में, जो कि अभी इनका रिसेंट फॉर्म काफी जबरदस्त का चल रहा, पिछले 2 मैच से 3-3 विकेट निकाले हैं। अब देखो हेड टू हेड में 12 मैच में 13 विकेट है। बैन पर देखते हैं तो 4 मैच में 7 विकेट निकाले। आईपीएल में 97 मैच में 121 विकेट है, टीम में लेकर के चलना। Arshdeep Singh left arm fast medium bowling style है। रिसेंट फॉर्म में 1 wicket 0 wicket 1 wicket 4 wicket 0 wicket 2 wicket. Head to head में 8 मैच में 8 विकेट है।
बैनू पर देख लो तो एक मैच में 0 विकेट, आईपीएल में 59 मैच में 67 विकेट निकाले हैं। आगे बढ़ते हैं, अब देखो पंजाब किंग्स के तरफ से सभी प्लेयर्स का देख लेते हैं प्लेयर्स बैटल, क्योंकि एक एक प्लेयर्स के बारे में आपको बता ही दिया हूं। अब देखते हैं कि सैम करन कौन सा बॉलर्स के सामने अपना विकेट फेंक करके जाते हैं, तो भाई इसी को प्लेयर्स बैटल कहते हैं, तो आप लोग पूरा ध्यानपूर्वक सुनना। अब देखो मिचेल स्टार्क के सामने 1 बॉल 0 रन एक बार विकेट फेंके, कहीं इसे आप लिख भी सकते हो क्योंकि आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जितेश शर्मा के सामने 2 बॉल 0 रन एक बार विकेट, आंद्रे रसल के सामने 21 बॉल 39 रन एक बार विकेट है, सुनील नारायण के सामने 39 बॉल और 29 बॉल 39 रन एक बार विकेट है। अब देखते हैं तो kkr के तरफ से कोई भी बॉलर्स के सामने 2 से 3 बार विकेट नहीं फेंक रहे, सभी के सामने एक एक बार ही विकेट फेंके हैं। अब मैं यहाँ पर से देखता हूँ जितेश शर्मा का, तो वरुण चक्रवर्ती के सामने 4 बॉल 2 रन और 4 बॉल 2 रन एक बार विकेट। फिर यहाँ पर से एस शर्मा के सामने 9 बॉल 16 रन और साथ में एक बार विकेट फेंके। फिर यहाँ पर से बात कर ले पी सिंह का, तो हर्षित राणा के सामने 2 बॉल 0 रन एक बार विकेट है। लियम लिविंगस्टन के अकॉर्डिंग आ जाए तो वरुण चक्रवर्ती के सामने 6 बॉल 7 रन एक बार विकेट, सुनील नारायण के सामने 15 बॉल 14 रन एक बार विकेट, आंद्रे रसल के सामने 24 बॉल 43 रन और साथ में यहाँ पर से एक बार विकेट फेंकते हुए दिख रहे हैं। अब kkr की तरफ से हम लोग देख लेते हैं प्लेयर्स बैटल सबसे पहले फिलिप सेल्ट का, तो यहाँ पर से डीएस करण के सामने देखते हैं, सैम करन के सामने बात करोगे, ये जो प्लेयर्स बैटल मैं आपको बता रहा हूँ, सैम करन के सामने आ जाते हैं। तो सैम करन के सामने देखते हैं तो 15 बॉल में 14 रन और 3 बार विकेट फेंके। भाई चांसेस रहेगा कि सैम करन के सामने ये आपको चौथा बार भी विकेट फेंकते हुए देख सकते हैं। हर्षल पटेल के सामने 4 बॉल 8 रन एक बार विकेट, हरप्रीत बरार के सामने 13 बॉल 20 रन और साथ में एक बार विकेट फेंके। श्रेयस अय्यर की बात कर ले तो सैम करन के सामने 25 रन 37 रन, 25 बॉल 37 रन एक बार विकेट। अर्शदीप सिंह के सामने 12 बॉल 7 बॉल 12 रन एक बार विकेट है। फिर मैं बात करूंगा सुनील नारायण का, तो देख लेते हैं अर्शदीप सिंह के सामने 8 बॉल 10 रन एक बार विकेट, रबाडा के सामने 12 बॉल 23 रन एक बार विकेट है। वेंकटेश अय्यर के अकॉर्डिंग आ जाए तो अर्शदीप सिंह के सामने 9 बॉल 8 रन एक बार विकेट, रबाडा के सामने 11 बॉल 14 रन एक बार विकेट, हर्षल पटेल के सामने 19 बॉल 16 रन और साथ में यहाँ पर से एक बार विकेट फेंकते हुए दिख रहे हैं। अब देखो यहाँ पर से देखते हैं सेफ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी किससे बना करके चलना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किससे पिक करना है। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने के लिए फिल सेल्ट, श्रेयस अय्यर और साथ में Andre Russell, Sam Curran, Liam Livingstone, Sunil Narine, Kagiso Rabada, Harshal Patel, ये सभी खिलाड़ी आपके लिए सेफ ऑप्शन होगा कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। डिफरेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करोगे और साथ में ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स की बात करोगे तो ये देख सकते हो, जैसे Rinku Singh, Venkatesh Iyer, Rilee Rossouw, Liam Livingstone, Mitchell Starc और साथ में अर्शदीप सिंह। इस मैच के लिए ट्रम्प कार्ड भी प्लेयर्स हो सकते हैं और मेगा ग्रैंड लीग में सबसे अलग और सबसे यूनिक और सबसे डिफरेंट खिलाड़ी हो सकते हैं। अब देखो मैं अभी आपको ये जो टीम है ना, ये टीम बता नहीं रहा हूं, मैं जो आपको फाइनल टीम बताऊंगा वैसे मैं आपको एक एक प्लेयर्स के बारे में बता ही दिया, तो आप अपने अकॉर्डिंग एक टीम बनाओ या आप यहाँ पर से 20 टीम बनाओ, क्योंकि वीडियो में आपको एक एक चीज पूरी क्लियरली के साथ बताया हूं कि कौन सा खिलाड़ी को लेकर के चलना, कौन सा खिलाड़ी को अपनी टीम से ड्रॉप करना। तो जब भी आप लोग टीम बनाना, जब भी आप लोग टीम क्रिएट करना, आप अपने अकॉर्डिंग टीम क्रिएट करना, क्योंकि यदि आप लोग अपने अकॉर्डिंग टीम बनाओगे तो भाई आप मेरे से भी बेहतरीन टीम बना सकते हो। अब देखो मेरा जो फाइनल टीम बनता है, टॉस होने के बाद मैं आपको बता देता हूं मेरा फाइनल टीम Telegram channel पर बनता है। तो Telegram channel का लिंक मैं आपको बता दिया हूं, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ में कमेंट बॉक्स में जाओगे ना तो भाई टॉप पर पिन कर दिया हूं, जहां से आप लोग बड़े आसानी तरीका से Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। तो जो भाई अभी तक की नहीं ज्वाइन किया तो फटाफट से आप लोग Telegram channel को जरूर से ज्वाइन कर देना। तो भाई आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए thank you so much.